लिए बनाई है लिए तो चलिए वेटे शीया ने बधूर्टमी चो पिर जण दबाऊंगे केलिया थे मिना इस खिलिए सांगी मेर छिखन लेटे तो रियर सिंहीं जो oakables त्रह में लीजित वशित जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेने चिकन को अलकी से कट्स लगा लिया है ताकि जब हम इसे मारिने चाहिए तो मसाला इसमें अच्छे से चला जाए इसके अदावा आप पास्तो गरम चिकन के लिए हमें चाहिए पास्तो गरम राइस यहाँ पर लॉंग बैसमती करना है और फिर इसे पॉल करना है तीन बड़ी प्यास अब जब बिव्यानी कोर्मा बनाते हैं तो इसमें फ्राइक यूवी प्यास बहुत ही साथा जबू भी होती है प्यास ले लिए हमें फई कियुवी तीन बड़ी इसके अलावा हमें कुछ पाउडर मसाले और कुछ पाउडर मसाला प्याणी ना कोई भी भी स मशारा ले सकते के लो मनने ले लिया यहां पर मैंने 3-4 रावी मिर्च ले लिए जिसको कि मैंने इस तरह से बीच में कट कर लिया है आप तीखा अपने हिसाब से कम जाथा कर सकते हैं खडे मसालों में हमें चाहिए तेज पत्ता जावेती ले ले लेंगे बड़ी लाइची तो हवी लाइची दाल चीनी , तीन से चार लॉंग , तीन से चार काली मिर्च तो यह हमने खडे मसाले देख लिए है अब गावश के लिए और या बिव्यानी में डालने के लिए इसका पुदीन नेो है पुदीन पती ले लेंगे और हवा थनिया ले लेंगे यह आपके टेस्ट केसे से कमचाता है अपर यह कंपते लेंगे यह बिर्यानी का टेस्ट पडाने के लिए आप सिरच जाहे तो कुकिंग और में भी बना जाना सकते है या तो फिर इसे स्किप कर सकते हैं, उसके अलावा हमें कुक्की बॉयल चाहिए, तो यह देखिए, यहाँ पर हमें सारे के सारे इंकुरियोंस देख लिए है, अब हम जल्दी से चलते हैं, बिवयानी बनाने के लिए, यहाँ पर दो स्टेप होते हैं, एक तो चिकन को मैशने ने पकाना और दूसला होता है वाइस बोई करना है यह तो मैंने आपको पहले ही परता दिया और चाहे तो अब चाहे तो मेरे चानल पर वाइस कैसे बाल किया जाए उसे देख सकते हैं तो चिकन को मैमनेट करने के लिए यहां पर मैं इसमें डाल दूँगी अधवक अब लसूल की पेस्ट, साथी डालेंगे टमाटर, दही डाल देंगे इसमें, दही को अच्छे से पेट ले ताकि इसमें कोई लंपस न राये, अब हमने जो पाउडर मसाले लिए थे वो दो बwoodie na patty, दिल देंगे hem, पूदी पती को अब हाथों से तोड़ के डाल सकते हैं, और आप अगर चाहे तो पूदीना patty, हवाध्ण प्छी और हावीमिज़की पेडेस्ट पना कर भी इसमें, जिसमे डाल दीया देखेज हुत भी सेरण कम मेरं इसे निक्स करें कि आखे जाना के माईमें ताकि माण अभर टॉका के डिए राइचा के लिया हुशी दिए दिया है a Barry told मैंने से बहुत अखे हैं और हम इसे मिक्सिश्ट कर लिया है là Rock खें डिए तो आप इसे जादा टाइम के लिए भी रख सकते हैं यह जितना जादा मैविनेट होगा उतना ही जादा खाने में टेस्टी लगेगा तब इसे गंटे के लिए लग देते हैं तो यह एक से देड़ गंटा हो चुका है अब हम चलते हैं इसे बनानी की तरह तब बियानी बनान कि चला देंगे इसे और मसाला को हमें अधाम नट तक की चला तेवू अच्छे से फून्ने देना है ताकि इसका फलेवर तेल पे sini अच्छे से उतर जाए आधाम निट पाफ मसाली अच्छे से बूण चूके हैं अब हम इसमें हमारी मैगैटिर चिकन डाल दिए ते skalा डाल यहां पर मैंने सारा मागनेटर चिकन इसमें टाल दिया है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर भीमी आज पर 10-15 मिन तक पपने के लिए छोड़ देना है तो यह देक्टिये मैंने से बहुत यह से मिक्स कर लिया है अब इसमें एक लिड से धख लेंगे देखें देखें देखें, पैंड के नहीं पटने कि अटाएंगे दोग देखें के अटाएंगे यह जुए भीच बीच में चलाते वेएंगे, इस अटाएंगे अब आप तो बताया है अब बंद कर देखेंगे और यह दूसरा पैन ले लेए आपका जो डूपा जो वयसल है वो बड़ा है तो इस मों टवराई तरही कंद व कोकी जब दीया है दूपनागे लेकिन पर एकुर्ट जो जुब चोड़ कोड़ा है तो, जो पीसस है वो दिखने में बहुत जाथा अच्छे दिखते है आप कि मैंने नहीं जाए तो, यहाँ पे नहीं पूर्ण ले लिया है जिसको कि मैं इच्छे से पाणी दार asks वर्angen दिखती 6-7 धी. मां इस यहाँ पर सतीच टवा से डाल दूंगी तो यहां पर पने राइस को डाल देने हैं प्राइस को आड़ जाएंगे पूदिना पती और देसी गया डाल के इसे गार्निश करणे यह पे अगर जाहे तो फूर कलर डाल सकते हैं तो यह देखिए बिव्यानी की कार्णिशिंग पूए है अब हम इसे एक लिए से ढग देंगे अब इसे ढगकर हमें हाई फिलेम पे पहले 2 मिनिट तक के पकाना है और उसके बाद क्यास की फिलेम मुडियम कर देंगे या लो कर देंगे लो फिलेम पे इसे 7-8 मिनिट तक के अगर आपके परस जाड़े तले का बर्तन नहीं है तो आप इसे नीचे पैन या तवा रख सकते है और फिर बर्तन रख सकते है तो टोटल हमें इसे 10 मिन तक के पका लेना है उसके पास हमारी जो बिव्यानी है वह बनकर बिल्कुल तयार है तो यह देखिए 10 मिन हो चुके ह अपन का टाओंगे तो आप देख सकते है कि हमारी गर्मा करम बिव्यानी बिल्कुल तयार है अब इसे निकाल लिया है तो देखिए फ्रेंट्छी के पीसेस पर फूड़ डाला था आप देख सकते है कि उसके वज़े से चिकन की पीसेस को जो बहुत अच्छा सा कलर आ गया अगर आपको में अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाईक बाता शो में बाता है